नमस्कर दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइप में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा आप सभी दर्शकों को महाशिवरात्री की बहुत सारी शुभकामना है भगवान शीव की अपार शक्ती और भक्ती का पर्व महाशिवरात्री हर वर्ष फालगुन महा के कृष्णपक्ष की चतुरदशी तीथी को मनाया जाता है और इस बार गुरुवार 11 मार्च के दिन मनाई जाएगी इस दिन भगवान शीव और मा पार्वती की पूरे विधी विधान से पूजा करने का विधान है उन्हें आप भांग, धतूरा, बिल्वपत्र और बेर जरूर अर्पित करें इस दिन धार्मिक अनुष्ठान किये जाते हैं, रूदरा भीशे किये जाते हैं और महामृत्यूंजय मंत्र का जब भी किया जाता है मान्यता है कि इस दिन महामृत्यूंजय मंत्र का जब करने से आपके स्वास्थ में कहीं कोई पीडा नहीं होती बड़े से बड़े दुरगटना योग भी टल जाते हैं हमारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। आपने देखा होगा लगभग हर घर में छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक सभी लोग शिवजी का महाशिवरात्री का वरत जरूर करते हैं। शाम तक वरत रखकर निराहार रहेकर और शाम के वक्त फलाहार कर वरत का पुरा पालन करते हैं। आपने देखा होगा इस दिन शिव बारत भी निकाली जाती है। धूम धाम से ये त्योहार मनाया जाता है। जोतिश में भी कहा गया है कि महाशिवरात्री अगर गुरुवार के दिन हो तो ये और भी खास बन जाता है। वैसे तो महाशिवरात्री का त्योहार खास योग में मनाया जाता रहा है। इस बार शिव योग बन रहा है। शिव योग होने से नक्षत्र धनिष्ठा है और चंद्रमा मकर राशी में है तो इस बार की शिवरात्री बहुत ही दुरलब है, बहुत खास है महाशिवरात्री के वरत का आरंब इस बार त्रयोदशी तिथी में हो रहा है तो सुबह जल्दी उठकर स्नान करके स्वच वस्त्र धारन करें, फिर पूजावाले स्थान की सफाई करें भगवान शिव और मापार्वती की प्रतिमा स्थापित करें पंचामृत से स्नान कराएं अगर आप चाहें तो अलग-अलग दूद, दही, घी, शहद और शकर से और फिर जल से स्नान कराएं अब भांग, धतुरा, फल, मिठाई, पुष्प पुष्प में अगर आक का यानि की पलाश का पुष्प हो तो सबसे अच्छा शिवजी को चंदन और गुलाल जरूर अर्पित करें मा पार्वती को नए सिंदूर की यानि की जो सिंदूर आप नियमीत रूप से पुझा में इस्तमाल कर रहे हैं उसको इस्तमाल न करके आपको एक नई पुडिया से उन्हें अर्पित करना है फिर जो आपकी उंगली में लगा रहेगा उससे खुद की मांग भरें और सच्चे मन से महाशिवरात्री उरत करने का संकल्प लें अगर आपके घर के आसपास शिवजी का मंदिर है तो जाकर एक लोटा जल में थोड़ा सा अक्षत यानि बीना तूटा हुआ चावल बेल पत्र, पुष्प और दूद शिवलिंग के उपर अर्पित करके चले आएं आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि विडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेर कर दिजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा दोस्तों इस बार महाशिवरात्री प्रारंब होगी महाशिवरात्री के जो पूजा विधान है वो 11 मार्च की रात में ही किये जाएंगे क्योंकि रात्री में पूजा करने के विशेश नियम है, विशेश विधान है शिवजी की पूजा में अगर आप बेल का फल उन्हें अर्पित कर पाएं तो ये सर्वोत्तम होगा भगवान शिव की आराधना के लिए महाशिवरात्री बहुत खास मानी जाती है शिवरात्री वैसे तो हर महने के क्रिश्नपक्ष की चत्रुदशी तीथी को आती है लेकिन फालगुन मास के क्रिश्नपक्ष की चत्रुदशी तीथी को महाशिवरात्री कहते हैं और इस बार शिवरात्री के दिन शिवयोग बन रहा है और मान्यता है कि भगवान शिव और मापार्वती का विवाह अगर आप करवाएं या दोनों का गढ़बंदन करवाएं तो आपके घर परिवार में आपके वैवाहिक जीवन को कोई तोड़ ही नहीं सकता। सदा सदा के लिए आप लोगों का रिष्टा बना रहता है। बहुत सारी चीजें इस दिन के व्रत में ऐसी होती है जो आपको नहीं खानी चाहिए और एक चीज ऐसी है जो शिवरात्री के दिन जरूर खानी चाहिए ताकि आपको इस व्रत का संपुर्ण फल मिलें। महाशिवरात्री के दिन बहुत सारे लोग व्रत रखते हैं एक वेला उपवास रखकर बहुत सारे लोग सात्विक भोजन करते हैं। महाशिवरात्री का व्रत अगर आप रखते हैं तो ध्यान रखें शरीर में पानी की कमी ना हो। इसके लिए अनार या संत्रे के जूस का सेवन कर सकते हैं लेकिन इक का यानि की गन्ने का जूस मत पीजिएगा माहाशिवरात्री के दिन फलाहर में सेब, संत्रा, पपिता, केला, खिरा वगेरा खा सकते हैं इस दिन नमक नहीं खाना चाहिए बहुत से लोग सेंधा नमक का खाना खाते हैं तो आप वो खा सकते हैं, कोई दिकत नहीं है लेकिन सफेद नमक को मत खाईएगा आलू का आप प्रयोग कर सकते हैं पर काला नमक यानि ब्लैक सॉल्ट को मत खाईएगा भूल कर भी चावल, रोटी यानि अनाज का सेवन मत कीजिए आप गेहु तो एक बार खा भी सकते हैं पर चावल मत खाईएगा इस बात का ध्यान रखिएगा दही वगेरा भी खा सकते हैं, कोई दिकत नहीं है मूंग फली या मखाने को घी में फ्राय करके भी खा सकते हैं मीठी चीजों का सेवन आप जरूर करें गाजर, लौकी की खीर, साबुदाने की खिचडी आप खा सकते हैं इस दिन कुट्टू के आटे का खाना भी बनाया जाता है आप उसको भी खा सकते हैं लेकिन अनाज और साधारन नमक का इस दिन वरत में प्रयोग ना करें सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं लहसुन, प्याज, मदिरा, मांस भूलकर भी मत खाएं वरना आपके वुरत का फल आपको कुछ भी नहीं मिलेगा इन चीजों का आपको ध्यान रखना है लेकिन वो एक खास चीज जो शिवजी पर अर्पित भी की जाएगी और खाई भी जाएगी वो है पंचामरुत आप पंचामरुत जरूर अर्पित करिएगा और बाद में उसको प्रसाद के रूप में जरूर खाईएगा दूसरी बात, इस दिन सात्विक तरिके का खाना बना कर खाया जाता है आप फलाहार भी कर सकते हैं आलू का हलवा, बॉयल किया हुआ शकरकंद या सिंघाडे का हलवा भी खा सकते हैं इस दिन शिवलिंग के उपर बेर जरूर अर्पित करें उसके बाद फलाहार करते समय इस बेर को जरूर खाईए याद रखिए, इससे शत्रू और विरोधी कभी सर नहीं उठाएंगे और जीवन में आपकी चारों दिशाओं में जेजेकार होगी आप विजय श्री को प्राप्त करेंगे बेर अर्पित करने से दुश्मन का सर्वनाश होता है या फिर दुश्मन आपके खिलाप कुछ नहीं कर पाते शिवलिंग पर केला जरूर अर्पित कीजिएगा गुरुआर का दिन है तो इस दिन केला मत खाईएगा वैसे महाशिवरात्री के दिन आप दूद का सेवन कर सकते हैं लेकिन केवल दूद नहीं उसमें दो-चार चीनी के दाने डाल कर ही सेवन कीजिएगा केवल दूद कभी भी नहीं पिना चाहिए वरत्योहार में तो भूलकर भी नहीं दो-चार दाने चीनी डाल दें भले ही आप चीनी नहीं खाते हैं तो भी इस तरह से आपका वरत्पुर्ण होगा और जब आप फलाहर करें तो उसमें दो तुलसी के पत्ते डाल दीजिएगा ताकि आपके व्रत का फल आपको पूरा मिलें अगर आप भोले बाबा के भक्त है तो कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा ताकि आने वाला नौलेजबर वीडियो आपको सबसे पहले मिलें दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो